नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं गौतम आईडी वीट ग्रास से और आप हैं मेरे YouTube channel Shashi and Gautam kitchen gardeners पर। आज के वीडियो का टॉपिक है आप अपने गार्डन की मिट्टी को कैसे तैयार करें। गार्डन की मिट्टी को तैयार करना अपने आप में एक लंबा प्रोसेस है। अगर आप सोच रहे हैं कि इसको एक ही बार में अपने गार्डन की मिट्टी को या गमले की मिट्टी को आप बदल देंगे, तैयार कर लेंगे या इसमें चेंजेस ला देंगे, वो पॉसिबल नहीं है। प्रकृति की कोई भी चीज़ जो है वो धीरे धीरे ही चेंज लेती है। आप एक दिन में पहलवान नहीं बन सकते, उसके लिए आपको कुछ महीनों तक मेहनत करनी पड़ती है। उसी तरह से अगर गार्डन की मिट्टी को भी आपने चेंज करना है, अपने प्लांट्स के लिए अच्छा बनाना, तो एक धीरे धीरे होने वाली प्रक्रिया और लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। साल दर साल इसमें आप चेंजेस लाते जाते हैं और आपके गार्डन की मिट्टी पहले से बेहतर होती जाती है। अभी 3 दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने ब्रोकली का हार्वेस्ट दिखाया था। कुछ प्लांट्स हमने छोड़ दिए थे क्योंकि उसकी ब्रोकली भी छोटी थी, तो लेकिन अब चूँकि टेम्परेचर हमारे यहाँ पे 35 डिग्री आ गया है और दूसरा हमारे पर ये भी प्रेशर है कि जगह को खाली करके हमें गर्मी वाले प्लांट लगाने हैं, तो हमने बाकी के जो हमारे 3 या 4 ब्रोकली के बच रहे थे फूल, उसको हम लोग आज हार्वेस्ट कर रहे हैं। आइए लौटते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ, जो है कि आप अपने गार्डन की मिट्टी को कैसे तैयार करें। मिट्टी तैयार करने के लिए सबसे जो बेस्ट मिट्टी होती है वो आपके गार्डन की जो पुरानी मिट्टी आपने जिसमें प्लांट लगाए होते हैं वही होती है। तो जैसे भी हमने ब्रोकली के प्लांट हटाए हैं तो इसी मिट्टी को हम लोग यूज़ करेंगे नेक्स्ट जो हम लोग प्लांट लगाने हैं उसके लिए। अगर आप पिछले कुछ समय से मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो आपने जब भी हमें ट्रांसप्लांट करते हुए या किसी भी सीड स्टार्टिंग में देखा होगा तो हम लोग रेगुलर बेसिस पे हमारे जो बायो फर्टिलाइज़र्स हैं जैसे कि प्लांट Root Growth Promoter और एंटी फंगल बायोसाइड, ये दोनों का हम लोग soil mix में यूज़ करते हैं। तो ये देखिए इसका अपडेट आपके सामने है। वो डालने का हमारा मकसद ये रहता था कि हमारी जो प्लांट हो उसकी जो रूट्स हो डिजीज़ फ्री हो, उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो। तो ये ब्रोकली की आप जड़ें देखिए, इसको पुलअप करने से जो नीचे का जो जड़ का मांस था, जो जड़ें थी वो टूट के केवल ऊपर की जड़ें आप देख पा रहे हैं, लेकिन वो भी आप देखिए कितनी घनी और कितनी ज़्यादा हैं, कितनी ज़्यादा फाइबरस रूट आपको दिख रही हैं। तो आपके प्लांट में जितनी ज़्यादा अच्छी जड़ें होंगी, मिट्टी के नीचे प्लांट की जड़ों की जितनी अच्छी हेल्थ होगी उतनी ही अच्छी हेल्थ आपके प्लांट के ऊपर होगी। तो ये था update plant root growth promoter और एंटी फंगल बायोसाइड का, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं प्लांट की रूट की हेल्थ काफ़ी अच्छी है और किसी प्रकार की बीमारी रूट्स में या प्लांट में आपको नहीं दिख रही है। अगर आप इस तरह की चीज़ अपने गार्डनिंग में यूज़ करना चाहते हैं तो दोनों चीज़ें प्लस Soil Npk Fixer मेरी साइट पर अवेलेबल है, वहाँ से आप मंगवा सकते हैं। आइए चलते हैं आगे मिट्टी कैसे तैयार करनी है। तो पहला तो आपको किसी पुराने गमले की मिट्टी को लेना है, उसके बाद में आपको उसके अंदर में वो चीज़ें ऐड करनी है जिसकी इसकी ज़रूरत है। तो जब पुरानी मिट्टी होती है उसमें जो आप फर्टिलाइज़र डालते हैं उसको प्लांट ऑलरेडी यूज़ कर चुका होता है, तो उसको फिर आपको दोबारा से इसमें डालना पड़ता है, जिससे कि जो आप नया प्लांट लगाए उसको वो सारी चीज़ें दोबारा से मिल सकें। इसके अंदर में जो रूट्स वगैरह है हम उसको इसी में छोड़ देते हैं, जो कि आने वाले समय में धीरे धीरे डिकम्पोज होकर प्लांट के लिए nutrition का काम करती है। जो प्लांट आपने ऊपर से निकाला है अगर उसको भी आपके पास में समय है तो उसको भी आप छोटे छोटे टुकड़ों में काट के इस मिट्टी में ला सकते हैं, लेकिन फिर इसको आप इमीडिएट आप ट्रांसप्लांट के लिए यूज़ नहीं करेंगे, उसको साइड में रख देंगे। थोड़े टाइम में जब वो सारी चीज़ें घुल के nutrition में बदल जाएंगी तो उसको फिर आपको यूज़ करना होगा।
अगर आपके पास इतना टाइम नहीं तो प्लांट को आप फेंकेंगे नहीं। अगर उसमें कोई डिजीज़ नहीं है, पत्ते वगैरह आप चेक कर लीजिएगा, तो उसको आप अपने कंपोस्ट करके आने वाले टाइम में जो कंपोस्ट खाद बना सकते हैं। मिट्टी तैयार करने के पहले स्टेप में आपको ये देखना पड़ेगा आपकी जो मिट्टी है वो हल्की होनी चाहिए, भुरभुरी होनी चाहिए। जैसे आप देख रहे हैं, अगर हम इस मिट्टी को प्रेस भी करते हैं तो प्रेस करने के बाद में जैसे इसको आप हल्का सा टच करेंगे तो मिट्टी भुरभुरा के गिर जाती है। तो इसका मतलब मिट्टी जो काफ़ी लाइट वेट है और इसके अंदर में ज़रा भी कंपैक्टनेस नहीं है। अगर ये आप गमले में डालते हो तो उसके बावजूद भी हार्ड होनी होगी। कंपैक्ट मिट्टी में प्रॉब्लम होती है कि आपकी मिट्टी एक तरह से वो कंपैक्ट होकर एक बैरियर बना लेते हैं, तो उसके अंदर अगर आप जो भी खाद डालते हैं, पानी डालते हैं, तो उसके अंदर नहीं जाता, उसके साइड से निकल जाता है। तो फिर आपके प्लांट को nutrition नहीं मिलता, प्लांट अच्छा नहीं करता। बहुत लोग कहते हैं सर सब कुछ डाल दिया मैंने इसके अंदर में, उसके बावजूद भी मेरे प्लांट की हेल्थ नहीं है। तो वही होता है कि आपकी मिट्टी लाइट नहीं थी, आपकी मिट्टी गर्मी की वजह से या ज़्यादा सर्दी की वजह से कंपैक्ट हो गई, हार्ड हो गई, और फिर उसके ऊपर एक ऐसी दीवार सी बन गई जिसकी वजह से अंदर ना पानी जाता है ना nutrition जाता है। तो इस तरह से भुरभुरा करना मिट्टी को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Gamle की मिट्टी को हाथ से रगड़ के या किसी दूसरे तरीके से भुरभुरा कर लेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में आप इसमें बायो फर्टिलाइज़र डालेंगे। बायो फर्टिलाइज़र 3 मैं इसमें यूज़ करता हूँ। पहला है Soil Npk Fixer. जो भी आप खाद वगैरह डालते हैं, केमिकल डालते हैं चाहे ऑर्गेनिक डालते हैं, वो प्लांट उसको सीधे नहीं ले पाता है, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है सॉइल बायो NPK fixer का। ये आपके इन खाद को या केमिकल खाद को प्लांट फूड में कन्वर्ट करता है, जिससे प्लांट उसको एज ए फूड ले सकते हैं, उसकी ग्रोथ होती है। सेकेंड हम लोग डालेंगे प्लांट Root Growth Promoter. इसका काम ये होता है कि जो प्लांट की जो रूट, आप जैसे देखा था आपने कितनी Healthy roots है, तो उसकी ग्रोथ को प्रमोट करता है, प्लांट की रूट ज़्यादा से ज़्यादा इसमें फैलती है। तीसरा हम लोग डालते हैं anti fungal biocide. Anti fungal biocide आपकी जो मिट्टी से बीमारी आती है, जो रूट्स को लगती हैं, फिर अब उसके थ्रू आपके प्लांट्स में भी जाती है, तो उन सारी बीमारियों से लड़ता है, तो आपका प्लांट हेल्दी रहता है, उससे उसका बचाव होता है। ये तीनों चीज़ें हम लोग इसमें ऐड करेंगे। साथ में हम लोग डालेंगे अच्छी खासी मात्रा में बोन मील। बोन मील आपका एक ऑर्गेनिक नेचुरल NPK fertiliser है, ये स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र है। इसका मतलब ये हुआ कि ये धीरे धीरे इसमें से पोषक तत्व मिट्टी में मिलते हैं और फिर आपके रूट्स के थ्रू आपके प्लांट्स को जाते हैं। तो इसको ऐड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप देखते हैं कि शुरू में ग्रोथ अच्छी है, उसके बाद में प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है। तो उस केस में इस तरह के अगर आप फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं जो स्लो रिलीज़ हैं, इनफैक्ट सारे ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हैं वो स्लो रिलीज़ होते हैं, आप उनकी मात्रा ज़्यादा भी डाल देते थे केमिकल के उल्टे वो जलाते नहीं। केमिकल अगर आपने आधा चम्मच डालना है तो आधा चम्मच से अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा आप डालेंगे, पौना चम्मच भी डालते हैं तो पौधा जल जाता है। इसमें क्या है, आप 1 किलो 2 किलो 4 किलो डाल दें, ये ऑर्गेनिक होता है, स्लो रिलीज़ होता है, ये सॉइल को ही अच्छा करेगा लेकिन आपके प्लांट को जलाते नहीं इस तरह के फर्टिलाइज़र। जितने पहले 3 मैंने बताया आपको बायो फर्टिलाइज़र वो भी, और प्लस ये आपके कंपोस्ट वगैरह भी, बोन मील वगैरह भी। तो हम इसमें अच्छी खासी मात्रा में बोन मील डालकर उसको अच्छी तरह से मिला देंगे। उसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे घर की बनी हुई कंपोस्ट। घर की बनी कंपोस्ट के एक प्लस पॉइंट ये होता है कि उसमें तरह तरह की चीज़ें आप मिला के बनाते हैं। आलू के छिलके हो गए, फल के छिलके हो गए, दूसरी चीज़ें हो गई, अंडे के छिलके हो गए। जब ये सारी चीज़ें मिलकर कंपोस्ट होती हैं तो उसमें तरह तरह के nutrition आते हैं। आमतौर पर अगर आप एक तरह की खाद ले खाली, अगर मान लो पत्ते की खाद ले तो उसमें उसका एक प्रकार का nutrition होगा, बट इसमें चूँकि नाना प्रकार की आपने चीज़ें मिलाई हैं घर की कंपोस्ट, तो उसको घर में कंपोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। और आप जब भी नई मिट्टी बनाएँ, और इनफैक्ट वो लोग जो नए गार्डनर्स हैं उनको तो जब भी नई मिट्टी बनाए तो मैं उनको सजेस्ट करूँगा कम से कम आधी जो है वो कंपोस्ट खाद और आधी मिट्टी ऐड करें, तो इससे उनका जो मिट्टी का जो टेक्सचर है वो काफ़ी अच्छा होगा। और मिट्टी का जब टेक्सचर अच्छा होगा तो पौधों को ऑक्सीजन मिलेगी नीचे रूट्स में, उनको nutrition लेने की कैपेसिटी मिलेगी, मिट्टी लाइट रहेगी, रूट्स की अच्छी ग्रोथ होगी। तो उसकी वजह से फिर आपका जो है ऊपर का जो हिस्सा है जिसमें आपको फ्लावरिंग चाहिए, फ्रूटिंग चाहिए या वेजिटेबल्स चाहिए, वो हिस्सा भी अच्छा काम करेगा। हम ऊपर के लिए तो बहुत चिंता करते हैं, साहब इसमें कीड़ा लग गया, इसमें ये हो गया, इसमें ये स्प्रे कर देते हैं, केले का पानी डाल देते हैं, लेकिन जो रूट्स की हेल्थ है उसके बारे में हम लोग ज़्यादा नहीं ध्यान देते। तो ये जो बायो फर्टिलाइजर्स जो मिट्टी के अंदर हम लोग डाल रहे हैं, तो आपकी इसमें रूट्स की हेल्थ का भी इसमें केयर है, प्लस पौधों को किस तरह का खाना मिलेगा उस तरह का भी आपकी मदद है। प्लस आप जो इसमें compost डालेंगे उसकी वजह से भी आपकी सॉइल की अमेंडमेंट होगी, सॉइल आपकी तैयार होगी आने वाले टाइम में, और वो अच्छा परफॉर्म आपका जो पौधा है उस सॉइल में जब उगेगा तो अच्छा परफॉर्म करेगा। बहुत से मेरे व्यूअर्स जो मेरे कंज्यूमर्स भी हैं तो वो मेरे से वर्मी कंपोस्ट मंगाते हैं। वो लोग बताते हैं कि जब वो मिट्टी तैयार करने के लिए पुरानी Gamle की मिट्टी को पलटते हैं, उसको भुरभुरा करने की कोशिश करते हैं, तो उसमें उनको अर्थवॉर्म यानी कि रेड वॉर्म दिखते हैं जो कि वर्मी कंपोस्टिंग में इस्तेमाल होते हैं। तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि ये जो अर्थवॉर्म होते हैं बेसिकली जब हम लोग वर्मी कंपोस्ट आपको देते हैं तो उसके साथ में कुछ एग्स भी चले जाते हैं। तो जब मिट्टी में अच्छा इकोसिस्टम होता है, आइडियल कंडीशन होती है, मिट्टी की हेल्थ अच्छी होती है, मतलब सॉइल की हेल्थ अच्छी होती है, तो ये सब आपके जो अर्थवॉर्म में हैच होके अंडे से निकल के अर्थवॉर्म बनने चालू हो जाते हैं। तो आपको ये मानना चाहिए कि ये अच्छा इंडिकेशन है कि आपकी मिट्टी जो है सही तरीके से अच्छी तरह से हेल्दी है, अमेंड हो रही है। और जब इस तरह की मिट्टी आप इस्तेमाल करते हैं, इस तरह मिट्टी की हेल्थ को अच्छा रखते हैं, तो वो आने आपके जो पौधा है उसके लिए बहुत अच्छी बात है। तो इन अर्थवॉर्म को आप उसी के अंदर भी छोड़ सकते हैं मल्टीप्लाई होने के लिए, नहीं तो उनको आप मिट्टी तैयार करते वक्त निकाल के एक छोटी सी बिन बना लीजिए। अगर आपका 4-5 है तो ज़्यादा बड़ा नहीं, एक छोटा सा मिठाई के डब्बे के बराबर को उसमें कुछ ऐसा गोबर वगैरह डाल के इसमें अर्थवॉर्म को छोड़ दीजिए। ये धीरे धीरे कंडीशन जब फेवरेबल होगी तो ये इनके नंबर्स बढ़ेंगे, फिर आप अपने यहाँ पे किचन वेस्ट या गोबर की वर्मी कंपोस्ट खुद बना पाएंगे। तो ये था आज के वीडियो सॉइल गार्डन को प्रिपेयर करने के लिए। अंत में जाते जाते आपको दो टिप देके जाऊंगा, इसमें मिट्टी कैसे भरें। ये ग्रो बैग देख रहे हैं, रीयूजेबल होते हैं, मेरी साइट पे अवेलेबल है, आप वहाँ से मंगवा सकते हैं। इसके नीचे आपको ग्रो बैग हो चाहे कोई भी पार्ट आप यूज़ कर रहे हैं तो उसके नीचे आपको ड्रेनेज अच्छी रखने के लिए नीचे कुछ डालना पड़ता है। जैसे आपने मिट्टी के ऊपर टॉप साइड पे जो वाइट देखा तो परलाइट था, तो परलाइट की हमने लेयर डाली थी जिसकी वजह से जो एक्सेस पानी होता था आराम से छेद के थ्रू निकल जाता था। आप चाहे परलाइट डालें, चाहे कुछ छोटे छोटे पत्थर डालें, चाहे कोई भी तरीका अपनाएं, लेकिन कोई एक्सेस पानी हो उसको नीचे से निकलना जरूरी हो। वैसे आइडियली तो एक्सेस पानी होना नहीं चाहिए, क्योंकि जब एक्सेस पानी होता है तो अपने साथ में जो इतनी मेहनत से आपने nutrition इसके अंदर बनाया होता है मिट्टी में, वो भी साथ में बहा के ले जाता है, तो वो आइडियल कंडीशन नहीं है, क्योंकि फिर आपके प्लांट को nutrition नहीं मिलता। सेकेंडली, अगर आपका जो मॉइस्चर नीचे इकट्ठा होता जाएगा, ड्रेनेज सही नहीं होगी, होल्स के थ्रू पानी नहीं निकलेगा जो एक्सेस होगा, तो क्या होता है कि नीचे जो एक प्रेशर बिल्डअप होता है, मैं सामान्य भाषा में समझाऊंगा आपको, इसमें कोई साइंटिफिक मैं नहीं एक्सप्लेनेशन देने वाला। आप मोटा मोटा ये समझ लीजिए कि नीचे जो पानी इकट्ठा होता है उसकी मॉइस्चर की वजह से ऊपर जो nutrition प्लांट के लिए होता है वो खींच के नीचे की तरफ आ जाते हैं। जब वो nutrition नीचे आके इकट्ठे हो जाते हैं और प्लांट की रूट ऊपर होती है, नीचे तक नहीं पहुंची होती है, तो उस केस में फिर आपको प्लांट को nutrition नहीं मिलता, फिर प्लांट आपका सफ़र करता है, उसकी हेल्थ सही नहीं रहती है। तो एक बहुत बड़ा कारण प्लांट की हेल्थ सही ना होने का विद ऑल the nutrition ये हो सकता है कि आपका जो नीचे ड्रेनेज है वो इकट्ठी हो रही है, मॉइस्चर इकट्ठा हो रहा है, वहाँ से ड्रेनेज ठीक नहीं है, उसकी वजह से आपका nutrition नीचे इकट्ठा हो रहा है और प्लांट को नहीं मिल रहा है।
दूसरी टिप जो आपको ध्यान में रखने के लिए मैं बताता हूँ वो ये है कि जब आप सॉइल भरते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा दबा के नहीं भरने, थोड़ा सा लूजनेस उसके अंदर में, लाइटनेस उसके अंदर में रहनी चाहिए, जिसके थ्रू एक तो थोड़ा सा ड्रेनेज में फ़र्क पड़ता है, ड्रेनेज ठीक रहती है, प्लस आपका जो रूट्स के लिए ऑक्सीजन चाहिए उसके भी जाने का रास्ता बना रहता है। अगर आप ऑक्सीजन की सप्लाई को बंद कर देते हैं, पानी देते हैं, nutrition देते हैं, लेकिन ऑक्सीजन की सप्लाई उसको नहीं मिलती है, तो फिर भी आपकी जो प्लांट की रूट्स है वो डेवलप नहीं होती हैं और फिर आपका प्लांट जो है हेल्दी नहीं रहता है। तो ये थी मेरी कोशिश आप लोग से शेयर करने के लिए जो थोड़ी बहुत नॉलेज मेरे को पिछले 5-6 साल में आई है कि सॉइल कैसे तैयार की जा सकती है, उससे क्या फ़ायदे होते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने आपके साथ में शेयर की। जो क्वेश्चन एंड क्यूरीज आपकी हैं इस सब्जेक्ट के रिलेटेड आप कमेंट्स में लिख के उसको ज़रूर पूछें। अगर आप लोग गार्डनिंग में इंटरेस्टेड हैं तो ये सारी बातें आपके लिए ज्ञान की हैं, और अगर आप वैसे ही किसी तरह से घूमते फिरते किसी वजह से मेरे चैनल पर पहुंच गए हैं तो सारी चीज़ें आपके काम की नहीं, आपके लिए बकवास है। तो जिन लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया उसको ज़रूर लाइक करें। बहुत से लोगों को जिनको पसंद नहीं आया होगा वो डिसलाइक करें। जो नए लोग मेरे चैनल पर आए हैं और गार्डनिंग में इंटरेस्टेड हैं तो इस तरह की जानकारी हम लोग देते रहते हैं, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। हमारी जो Website है उस पर भी आप लोग विज़िट कर सकते हैं, वहाँ पे आपके जो तीनों बायो फर्टिलाइज़र जो इस वीडियो में देखा है वो सारे अवेलेबल हैं। उसके अलावा भी जो दूसरी खाद है और दूसरे गार्डन एसेसरीज टूल्स वगैरह हैं वो सारी चीज़ें भी अवेलेबल हैं। तो अभी आप अपनी ज़रूरत का सामान, अपनी पसंद का सामान वहाँ से मंगवा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, एक नई जानकारी के साथ में। तब तक मेरा और शशि का आप सबको नमस्कार।